हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग अच्छे ही होंगे। दोस्तों, हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं CMP degree college में जो PG courses का documents verification होना है उसके बारे में हम लोग इसमें चर्चा चर्चा करेंगे। दोस्तों, इस टॉपिक पर मैं पहले एक वीडियो बना चुका हूं और उस पर आप लोगों ने काफ़ी अच्छा रिस्पांस दिया है। दोस्तों, बहुत सारे Students कमेंट कर रहे थे कि इसमें डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या लगेंगे, यानी कि जो ऑफलाइन documents verification हो रहा है, आपको कॉलेज में आके अपना documents verification करवाना है। कुछ बच्चों का ये डाउट था कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, तो उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो एक बार ये चर्चा करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि एक बार हम लोग फिर इस पर नज़र डाल लेते हैं, ताकि कुछ बच्चों पे जो भ्रम है, जो लोग नहीं देखे हैं वो वीडियो, वैसे तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग नहीं देखे हैं तो देख सकते हैं, ठीक है। और अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो इस पर भी हम लोग इस पर चर्चा कर लेते हैं कि जो PG courses है उस पर CMP degree college ने अपनी notice जारी की और उसके द्वारा बताया गया कि PG courses में documents verification होना है इन इन डेटों से जो बच्चे admission ले चुके हैं। और ख़ास करके यहाँ पर मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ, जो Students admission ले चुके हैं PG courses में उनके लिए ये documents verification होना है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सारी चीज़ें मैं बताया था इसके पहले जो वीडियो बनाया था, लेकिन यहाँ पर फिर से आप लोगों को बता दे रहा हूँ कि जो Students 12 जनवरी 2022 से लेकर के 15 जनवरी 2022 तक के बीच में admission लिए थे, ठीक है, यानी कि जनवरी में जो Students लिए थे admission 12 जनवरी से 15 जनवरी के बीच में, उनको बुलाया गया है 7 फरवरी से 8 फरवरी तक, यानी कि आप 7 को जाइए या फिर 8 को जाइए। यहाँ पर ये सारी चीज़ें हैं और टाइमिंग दी गई है आपकी 11 बजे से 2 बजे के बीच में आपको जाना है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप 11 बजे से पहले जाते हैं तब भी यहाँ पर आपका वेरिफिकेशन जो होना है वो नहीं हो पाएगा। अगर 2 बजे के बाद जाते हैं तब भी नहीं हो पाएगा। तो ध्यान से सुनिएगा और समझते चलिएगा। फिर जो Students 17 जनवरी से 19 जनवरी तक के बीच में admission लिए हैं उनको बुलाया गया है 8 फरवरी को या फिर 9 को, यानी कि 8 से 9 तक आपको जाना है। आप 8 को जाइए, 8 को नहीं जा सकते हैं तो आप 9 को जाइए। टाइमिंग वही है, यहाँ भी 11 बजे से 2 बजे तक के बीच में आपको पहुँचना है। फिर उसके बाद जो, जो Students 20 से 24 के बीच में admission लिए हैं उनको 9 या 10 को बुलाया गया है। आप 9 को भी जा सकते हैं और अगर 9 को नहीं जा सकते हैं तो 10 को जा सकते हैं, ठीक है। और 25 से 29 तक जो Students admission लिए थे उनको 10 और 11 को बुलाया गया है। टाइमिंग सबके लिए सेम है, ठीक है। तो ये एक बार हम लोग फिर से यहाँ पर देख लिए हैं कि कब किसको जाना है, क्योंकि कुछ बच्चों का संदेह रहता है। अब हम बात कर लेते हैं दोस्तों कि इस पर जो documents verification होना है वो क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। सबसे पहली चीज़ ये इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर समझ लीजिए आप लोग, कि जब आप लोग ऑनलाइन admission ले रहे थे तो जो जो डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किए थे या फिर जहाँ से भी आपने अपलोड किए थे या करवाए थे, जो जो डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड करवाए थे, ठीक है, जो जो डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड करवाए थे वो ओरिजिनल सारे डॉक्यूमेंट्स, जितने भी डॉक्यूमेंट्स, जैसे कि आपने हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट, सर्टिफिकेट अपलोड किए होंगे, आधार कार्ड अपलोड किए होंगे और भी अपनी ग्रेजुएशन की सर्टिफिकेट जो है वो अपलोड किए होंगे। तो एक बार फिर से आप लोग समझ लीजिए, जो डॉक्यूमेंट्स आपने अपलोड किए थे, जो डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड किए थे वो ओरिजिनल, ठीक है, जो डॉक्यूमेंट्स आप अपलोड किए थे वो सारे ओरिजिनल भी आपके पास होने चाहिए और इन सब की एक एक फ़ोटो कॉपी, ठीक है, सबकी एक एक फ़ोटो कॉपी आपके पास होनी चाहिए। तो अगर आप ये सारे डॉक्यूमेंट्स लेके आते हैं जो आप अपलोड किए हैं तो आपका documents verification हो जाएगा। फिर से एक बार आप समझ लीजिए, ऑनलाइन admission लेते समय आपने जो जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किए थे, यानी कि जो जो वहाँ पे मांगा गया था वो अपलोड किए थे, उन सबको ओरिजिनल लेके आना है, ठीक है, वो ओरिजिनल भी होनी चाहिए आपके पास और उनकी सबकी एक एक कॉपी भी होनी चाहिए, उन सबकी एक एक कॉपी भी आपके पास होनी चाहिए। तो ये डॉक्यूमेंट्स ही लगेंगे जो आप लोग वहाँ पे अपलोड किए हैं, इसमें कोई एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट आपका नहीं लगेगा या फिर कोई जो आप अपलोड किए हैं वहाँ पर वही लिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि वेरिफिकेशन होना है तो जो आप अपलोड किए हैं उसी को एक बार देखा जाएगा, उसी का वेरिफिकेशन किया जाएगा। सो Students, ये थी notice आप लोगों के लिए। और कुछ बच्चे कमेंट कर रहे थे तो वैसे तो मैं सारे बच्चों कमेंट्स वहीं से कर सकता था, लेकिन मैंने सोचा कि ऐसे आपको ज़्यादा समझ में आएगा तो आप लोग कोई परेशानी नहीं होगी, वरना कई सारे बच्चे होते हैं कि बहुत दूर से आते हैं और फिर कुछ डॉक्यूमेंट्स नहीं होते उनके पास तो फिर जाना पड़ता है। तो इसलिए मैंने ये video आपका अपलोड कर रहा हूँ कि आप लोग अपना यहाँ से एक बार देखेंगे तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। सो thank you दोस्तों video देखने के लिए, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट video में।